Hello friends, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग सेवन क्लास का मैथ सॉल्व करेंगे, प्रश्नावली सत्रह दशमलव एक। तो देखिए पहला नंबर, एक सरल रेखा ए बी खींचिए और इसके बाहर स्थित कोई बिंदु सी लीजिए। केवल स्केल और प्रकार का प्रयोग करते हुए सी से लेकर ए बी के समांतर एक रेखा पी क्यू खींचिए। तो यहाँ पर हम लोगों को समांतर रेखा खींचना है। देखिए ए बी सबसे पहले एक रेखा खींचना है, तो चलिए हम लोग ए बी एक रेखा खींच लेते हैं। मैं यहाँ पर अपना जो चाप है, देखिए ये परकाल का यूज करना है पहला, देखिए परकाल का यूज करना है, दूसरा स्केल का यूज करना है। परकाल और स्केल, देखिए ये स्केल रहा और ये मेरा परकाल रहा, यानी कि चाप। मैंने यहाँ पर पेन फिट किया है। पेन फिट करने का कारण यह है कि पेंसिल से बेटर दिखेगा पेन, लेकिन आप लोग को पेंसिल यूज करना है। आप पेन यूज करिएगा तो फिर आपको स्कूल में फिर डांट मिलेगा, इसीलिए आपको पेंसिल यूज करना है। ओके, पेन यूज नहीं करना है। तो चलिए यहाँ पर एक हम लोग रेखा खींच लेते हैं ए बी, जैसे कि यहाँ से मैं एक रेखा खींच लेता हूँ ए बी, ये हो गया हमारा ए बी। चलिए इसे मैं ए नाम देता हूँ, इसे बी नाम देता हूँ। ओके, यहाँ पर इसके बाद ये रेखा है तो इसको थोड़ा सा लंबा कर देना चाहिए और इधर भी इतना। ओके, अब देखिए यहाँ से कहीं पर भी एक सी बिंदु लेना है, तो चलिए मैं यहाँ पर सी लेता हूँ। ये बिंदु सी है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि सी से होकर ए बी के समांतर एक रेखा पी क्यू खींचना है। तो यहाँ पर एक समांतर रेखा खींचना है इस तरीके से, लेकिन वो ए बी के समांतर होना चाहिए। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग सी को यहाँ पर कहीं पर भी एक स्थान से मिला देंगे, रेखा में, ए बी रेखा में मिला देना है इस तरीके से। स्टेप बाय स्टेप देखिए, और इसी तरीके से आपको बनाना है, मिला देना है और इसको कोई भी नाम दे देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं इसे डी नाम दे देता हूँ, आप अपने मन से दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इतना बन गया। इतना बनने के बाद चाप को हल्का सा इतना दूर कर लेना है। उसके बाद चाप का सुई को यानी नीडल को यहाँ पर रखना है। यहाँ पर रखने के बाद एक चाप यहाँ से इस तरीके से काटना है। ओके, इतना करना है। बारीकी से देखिए, धीरे धीरे देखिए, समझ में आएगा। ये हमने काट लिया। इसके बाद यहाँ पर रखकर फिर हम लोग इस लाइन से भी इस तरीके से इसको काटेंगे। चलिए कट गया, ये दिक्कत नहीं होना चाहिए। आप करते चलिए इसको। ओके, वीडियो को रोक रोक कर करते चलिए। अब इसको यहाँ पर रखेंगे हम लोग इस जगह पर, इसको हम लोग कोई नाम दे देते हैं, मानकर चलिए इसको मैं ई नाम दे देता हूँ। ओके, ई नाम दिया। अब यहाँ से हम लोग यहाँ तक इसको मिलाएंगे, करीब ये हो गया। ओके, ये छोटा बड़ा हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर इसको हम लोग यहाँ से यहाँ तक मिलाएंगे। ओके, इसको इस तरीके से छोटा बड़ा रहेगा तो मिलाना है, यहाँ तक आ गया। अब हम लोग यहाँ पर रखेंगे इसको, उसके बाद यहाँ पर काट देंगे, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक का लंबाई और यहाँ से लेकर यहाँ तक का लंबाई बराबर होना चाहिए। अब ये जो पॉइंट आया है, इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ मिला देना है, इस तरीके से स्केल से खींच देना है।
इस तरीके से। ओके, और ये हमारा पी क्यू बन चुका है, ये हमारा पी क्यू बन चुका है इस तरीके से। ये है पी और ये है क्यू। इसमें बस इतना ही करना है और कुछ नहीं करना है। आप ये सब का भी नाम दे सकते हो, जैसे इसका मैं नाम दिया एफ और इसका जी और इसका एच, इतना नाम दे दीजिएगा, बस इतना ही रचना करना है। ओके, ये दोनों समांतर रेखा बन चुका है, अब कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसे नोट कर लीजिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सेकंड नंबर की ओर। सेकंड नंबर का क्वेश्चन देखिए। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, एक सरल रेखा ए बी से 6 सेंटीमीटर दूरी पर सरल रेखा सी डी खींचिए जो ए बी के समांतर हो। ओके, तो यहाँ पर भी समांतर रेखा खींचना है। देखिए, एक सरल रेखा ए बी से 6 सेंटीमीटर दूरी पर सरल रेखा सी डी खींचिए। तो चलिए हम लोग यहीं पर बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग ए बी एक रेखा खींचेंगे। तो चलिए यहाँ से यहाँ तक मैं एक ए बी रेखा खींच लेता हूँ। ये हो गया हमारा ए बी रेखा। यहाँ पर ये बिंदु ए है और ये बिंदु बी है। ओके, अब यहाँ से देखिए 6 सेंटीमीटर दूरी पर रेखा सी डी खींचना है। यहाँ से यहाँ कहीं पर भी 6 सेंटीमीटर दूरी पर एक हम लोगों को रेखा खींचना है, करीब ये आसपास। ओके, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए 90 डिग्री से होते हुए यहाँ पर जाना चाहिए छह सेंटीमीटर, क्योंकि आपको जानना पड़ेगा कि कोई भी एक रेखा होता है, रेखा से अगर हम लोग कोई पॉइंट को मापते हैं तो बीच में हमेशा 90 डिग्री बनना चाहिए कोण, मतलब लंबवत होना चाहिए। तो यहाँ से सबसे पहले हम लोग एक 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। देखिए 90 डिग्री इस तरीके से बनाया जाता है। एक यहाँ पर आपको अर्धवृत्त बनाना पड़ेगा और इसको छोटा बड़ा किए बिना यहाँ पर रखकर यहाँ पर काटना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ से फिर एक बार यहाँ पर, उसके बाद फिर एक बार ऊपर, और यहाँ पर रखने के बाद फिर एक बार इसको काटना पड़ेगा। अब यहाँ से हम लोग शुरू किए थे तो इस पॉइंट को इस जो क्रॉस हुआ है इसके साथ इस तरीके से मिला देना है, इस तरीके से। ओके, मिल गया। अब इसको 6 सेंटीमीटर नापना है, तो चलिए हम लोग नापते हैं। यहाँ पर मैंने इसको जीरो में रख दिया है और 6 सेंटीमीटर हमारा यहाँ पर आ रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 6 लिखा हुआ है। ओके, तो इसको हम लोग मिलाएंगे इस तरीके से। आप पेंसिल यूज कीजिएगा ताकि अगर गलत हो जाए तो आप सुधार सकें। ओके, ये जो है 6 सेंटीमीटर। यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, समांतर रेखा खींचना है। तो जैसे हम लोग एक नंबर में किए थे सेम करेंगे। सबसे पहले इसको हम लोग वापस मैच करा लेते हैं पेंसिल को इसके साथ। ओके, ये जो पुराना चाप लिए थे इसके साथ मिल गया। अब अब मिल गया है तो इसको यहाँ पर फिर से एक हम लोगों को चांद जैसे बनाना है, यानी कि अर्धवृत्त जैसा, इस तरीके से। ओके, अब यहाँ पर हम लोग यहाँ से लेकर यहाँ तक मिलान करेंगे। ये मिल चुका है, मिल चुका है इतना। अब यहाँ पर रखने के बाद, यहाँ पर रखने के बाद, यहाँ पर रखने के बाद इसको काटेंगे यहाँ पर। ओके, देखिए कट चुका है। अब ये जो कटा हुआ है बिंदु, इस बिंदु को इसके साथ मिला देंगे इस तरीके से, इस तरीके से। तो यहाँ पर हमारा समांतर रेखा बन चुका है। अब सबका पॉइंट का नाम दे दीजिए, इसको मैं चलिए सी दे देता हूँ, और ये तो सी डी रेखा, सॉरी इसको ओ देना पड़ेगा, ये ओ हो गया, यहाँ पर ये रेखा जो है वो सी डी बन जाएगा, सी और ये डी, क्योंकि देखिए यहाँ पर कौन सा रेखा खींचना है, सी डी रेखा ही खींचना है। और यहाँ पर हम लोग इसको नाम देते हैं पी और इसको नाम दे, दे देते हैं ये वाला क्यू। ओके, ये क्यू है। आई होप ये भी आपको समझ में आया होगा, इसे नोट कर लीजिए और अगर दिक्कत हो रहा है तो धीरे धीरे देखिए और जैसे मैं बनाते जा रहा हूँ उसी तरीके से आप लोग भी वीडियो को रोक रोक कर बनाते चलिए, समझ में आ जाएगा। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन है, देखिए एक सरल रेखा ए बी बराबर आठ सेंटीमीटर के समांतर दूसरी सरल रेखा सी डी बराबर दस सेंटीमीटर खींचिए। तो देखिए एक रेखा है ए बी, इसके समांतर दूसरा रेखा खींचना है हम लोगों को सी डी, जिसका दस सेंटीमीटर मतलब लेंथ है, और यहाँ पर ए बी का आठ सेंटीमीटर लेंथ है। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग एक रेखा खींचेंगे जिसका लंबाई रहेगा आठ सेंटीमीटर। मैं इधर से खींचता हूँ, आठ सेंटीमीटर होना चाहिए। देखिए यहाँ जीरो है, ओके, जीरो से स्टार्ट करते हैं आठ तक, यहाँ पर हमारा आठ है, ये बन गया आठ सेंटीमीटर। और देखिए आठ सेंटीमीटर ए बी का लंबाई है, तो इसको हम लोग लिखेंगे ए बी, ए और बी, ये हमारा आठ सेंटीमीटर है। ओके, अब इसी के समांतर हम लोगों को एक सीधी रेखा खींचना है जिसका दस सेंटीमीटर लंबाई होना चाहिए। तो इसके समांतर रेखा हम लोग चलिए एक समांतर रेखा बनाते हैं। यहाँ पर नाइन्टी डिग्री हम लोग बना लेते हैं, या फिर कोई भी एंगल से आप बना सकते हो, लेकिन मैं फिलहाल यहाँ पर नब्बे डिग्री यूज करूंगा। इस तरीके से आपको बनाना है। उसके बाद इसको छोटा बड़ा किए बिना यहाँ से यहाँ पर काट मारना है और यहाँ से लेकर यहाँ तक, और एक बार ऊपर इस तरीके से, और इधर से भी एक बार यहाँ। तो ये जो क्रॉस पॉइंट आया है, इस क्रॉस पॉइंट को इस बिंदु के साथ मिला देना है इस तरीके से। मिल चुका है। अब यहाँ पर नब्बे डिग्री का कोण बन गया है। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक इधर एक आठ सेंटीमीटर का लंबाई हम लोगों को समांतर रेखा खींचना है। तो चलिए हम लोग खींचते हैं। यहाँ से सबसे पहले हम लोग नब्बे डिग्री बनाएंगे, तो इसके साथ इसको मैच कर लेते हैं। देखिए ये मैच हो चुका है। अब यहाँ से लेकर इधर से एक लेना है। उसके बाद आप चाहे तो जैसे हम लोग पहले करते थे, यहाँ से लेकर इसका लंबाई इस तरीके से है, तो यहाँ से लेकर इसका लंबाई यहाँ पर आ चुका है। अब ये जो पॉइंट है क्रॉस पॉइंट, इसको इसके साथ मिला देना है। ओके, थोड़ा सा हम लोग बड़ा कर देते हैं क्रॉस पॉइंट को, इतना बड़ा। अब स्केल लेना है और इधर लाइन खींचना है इसके साथ टच होना चाहिए इस तरीके से, और इसको 10 सेंटीमीटर खींचना है। देखिए सी डी बराबर 10 सेंटीमीटर, तो 10 सेंटीमीटर हम लोग नाप लेते हैं इसको। यहाँ पर देखिए 10 लिखा हुआ है, तो यहाँ से इसको इस तरीके से मिला देना है। ओके, तो ये हमारा सी है और ये बिंदु हमारा डी है। तो देखिए बन चुका है ए बी समानांतर है सी डी का, और ए बी बराबर 8 सेंटीमीटर, सी डी बराबर देखिए यहाँ पर 10 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा 10 सेंटीमीटर। आई होप ये समझ में आया होगा आपको। धीरे धीरे बनाइए और देख देख कर बनाइए, वीडियो रोक रोक कर बनाइए, जरूर बनेगा। और कहीं पर दिक्कत हो रहा है तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। अब बढ़ते हैं हम लोग 4 नंबर की ओर। 4 नंबर का क्वेश्चन है, एक सरल रेखा ए बी से 4 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर की दूरी पर ऊपर और नीचे दो समांतर रेखा खींचिए। तो यहाँ पर देखिए एक रेखा लेना है A B, okay, A B से 4 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर की दूरी पर ऊपर नीचे, यानी कि ऊपर 4 और नीचे 6 सेंटीमीटर की दूरी पर दो समांतर रेखा खींचना है। अभी तक तो हम लोग सिर्फ एक रेखा खींचते थे जो समा-, समानांतर रहता था, अभी ऊपर नीचे दो समांतर रेखा खींचेंगे। जैसे मान के चलिए ए बी है हमारा, ए बी, तो यहाँ से ऊपर 4 सेंटीमीटर पर एक समांतर खींचेंगे और उससे नीचे 6 सेंटीमीटर पर एक हम लोग समांतर रेखा खींचेंगे। कुछ इस तरीके से हमारा अभी बनेगा। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। सबसे पहले स्केल लेना है, स्केल लेने के बाद यहाँ पर एक रेखा ए बी खींच देना है कुछ इस तरीके से। ओके, ये ए बी है, ये ए हमारा और ये बी। अब इससे ऊपर 4 सेंटीमीटर की दूरी पर एक रेखा खींचना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग एक 90 डिग्री का कोण बना लेते हैं ताकि वहां से 4 सेंटीमीटर का दूरी लिया जा सके। देखिए ये, और इसको यहाँ पर रखना है और एक बार चाप मारना है, यहाँ पर रखकर फिर से एक बार काटना है और इसको एक बार ऊपर भी काटना है और एक बार इधर इसको क्रॉस मारना है। अब यहाँ पर जो क्रॉस पॉइंट आया है उसको इस पॉइंट के साथ मिला देना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। ओके, अब यहाँ से लेकर यहाँ तक देखिए ऊपर 4 सेंटीमीटर होना चाहिए, तो 4 सेंटीमीटर इसको हम लोग नाप लेते हैं। यहाँ से यहाँ एग्जैक्ट देखिए 4 सेंटीमीटर ही मैंने किया है, वाह 4 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर रखकर हम लोग फिर से देखिए यहाँ से यहाँ इधर एक समांतर रेखा खींचेंगे। तो चलिए इसको इसके साथ मिला ले, मिलाया है तो इसी को लेकर यहाँ पर इस तरीके से एक चाप लगाना है। उसके बाद यहाँ से लेकर इसको मिलाना है इस दूरी तक। ओके, इतना इतना मिलाने के बाद यहाँ पर रखना है और इसको इस तरीके से काटना है। कट जाने के बाद ये जो क्रॉस पॉइंट है इसको इस डॉट के साथ मिला देना है। तो चलिए हम लोग इसको मिलाते हैं इस तरीके से। ओके, आप इसको पीछे भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इस तरीके से। तो यहाँ पर ये हमारा बन जाएगा। देखिए कोई भी नाम दे दीजिए, नाम नहीं दिया हुआ है, लेकिन यहाँ से लेकर यहाँ तक का दूरी दिया हुआ है 4 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ 4 सेंटीमीटर। ओके, यहाँ से लेकर यहाँ तक का दूरी है। इसको मैं नाम दे देता हूँ ओ, इसको पी, इसको एस, इसको टी।
अपने मन से आप नाम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब नीचे देखिए छह सेंटीमीटर पर हम लोगों को एक समांतर रेखा खींचना है, तो इसी को हम लोग डिटो जो लाइन है इसी को ऊपर मैच करना चाहिए पूरा लाइन से और स्ट्रेट होना चाहिए। इसके साथ नीचे लाएंगे छह सेंटीमीटर तक। ओके, यहाँ पर छह सेंटीमीटर, देखिए यहाँ पर छह सेंटीमीटर है, तो यहाँ से इसको मिला देना है। थोड़ा सा मैं ऊपर कर लेता हूँ पेज को। देखिए छह सेंटीमीटर तक आ चुका है, छह सेंटीमीटर। अब यहाँ पर से हम लोग एक इस तरीके से समांतर रेखा खींचेंगे। तो जैसे ऊपर किए थे उसी तरीके से करेंगे। इसको हम लोग सबसे पहले इसके साथ मिलाएंगे, देखिए मिल गया है। अब यहाँ पर रखने के बाद एक चाप लगाएंगे इस तरीके से। चाप लगाने के बाद यहाँ से यहाँ तक का ले लेंगे। ओके, उसके बाद यहाँ से यहाँ तक क्रॉस मार देना है। फिर ये जो पॉइंट है उसको इस पॉइंट के साथ मिला देना है। चलिए इसको हम लोग मिला देते हैं इस तरीके से। और इसको भी कोई नाम दे देते हैं हम लोग, जैसे कि ये हमारा हो गया वाई और ये हो जाएगा हमारा जेड, और इसको हम लोग डी लिख देते हैं यहाँ पर। ओके, तो इस तरीके से हमारा रचना कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर मैंने 90 डिग्री बनाया है, आप यहाँ पर भी 90 डिग्री आप बना सकते हो। एक्चुअल में ये 90 डिग्री ही है, ये भी 90 डिग्री है और ये भी 90 डिग्री है। I hope ये आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा देखिए और एक बार देखिए, धीरे धीरे देखिए, जरूर समझ में आएगा। और जैसे जैसे वीडियो बनता है, मतलब वीडियो चलता है, आप कॉपी में बनाते जाइए, वीडियो को रोक रोक कर जरूर समझ में आएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आप मेरे चैनल को HDS tutorial को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। Thank you for watching my video, have a good day.